हेलो फ्रेंड्स, मैं Neeru Jindal SHRI HARI Crochet Knitting channel की तरफ से आप सब बहनों का अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। आज देखिए मैं ये चार inch के लक्ष्मी गणेश जी की जो ड्रेस है वो लेकर आई हूँ। देखिए ये दोनों ही सेम बनती हैं, तो देखिए इसको हम इस तरह से पहना सकते हैं ऊपर से, और देखिए बाद में दोनों तरफ यहाँ से इधर से और इसको इधर से हम बांध देंगे। तो देखिए इस तरह से ये बहुत ही ब्यूटीफुल सी ड्रेस है लक्ष्मी और गणेश जी के लिए। ये देखिए मैंने उनके लिए चुनरी भी बनाई है laxmi mata जी के लिए, और उनके लिए ये पटका बनाया है। तो देखिए इस तरह से हमने इसको कंप्लीट की है। देखिए इस वीडियो के अंदर मैंने इसको स्टेप बाय स्टेप सिखाया है। चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए आप इसको बड़े छोटे साइज़ में भी बना सकते हैं, अगर थोड़ा छोटा बड़ा है तो आप उसके हिसाब से भी इसको बना सकते हैं। चलिए हम इसको देखिए कि रिक्वेस्टेड वीडियो थी, काफ़ी देर से मेरे पास इसकी रिक्वेस्ट आ रही थी, तो मैंने लक्ष्मी गणेश जी के लिए इसको तैयार किया है। चलिए हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको मैंने ग्यारह इंच सॉरी ग्यारह नंबर के क्रोशे से बनाया है। जिनके पास भी चार नंबर के लक्ष्मी गणेश जी हैं या पाँच नंबर के हैं, देखिए पाँच नंबर के लिए हैं तो आप इसको यहाँ से एक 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 राउंड और बढ़, दो राउंड और बढ़ा लें। एक इंच से दो दो राउंड से हमारा एक इंच बढ़ जाता है, तो आप इस तरह से बढ़ा लें। यहाँ से देखिए एक फंदा ज़्यादा रखें तो यहाँ पे हमने दो ज़्यादा रखनी है, तो इस तरह से यहाँ पर बड़ा छोटा कर सकते हैं। चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए हमने चार inch के लक्ष्मी गणेश जी के लिए बना रही हूँ। देखिए इसके अंदर हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह और अठारह। देखिए अठारह चैन डालेंगे हम इसके अंदर। अठारह चैन डालने के बाद देखिए जो हमारी फर्स्ट वाली चैन है उसके अंदर हम क्रोशिए को डालेंगे और इसको ज्वाइंट करेंगे। देखिए इसको जोड़ने के बाद हमने यहाँ पर तीन चैन बनानी है इस तरह से। देखिए तीन चैन बनाने के बाद हमने इसको यहीं से हमने फिर से एक डबल क्रोशिया और बनाना है उसी चैन में। देखिए दो डबल क्रोशिया हो गए। अब हम एक चैन बनाएंगे। फिर से यहाँ पे हमने उसी चैन के अंदर एक डबल क्रोशिया फिर से बनाना है और फिर एक डबल क्रोशिया फिर से बनाना है। एक चैन के अंदर हमने टोटल चार डबल क्रोशिया बनाए हैं। देखिए दो डबल क्रोशिया, एक चैन, दो डबल क्रोशिया। अब देखिए आगे उससे बाद हम दूसरी चैन पे बनाएंगे। देखिए एक, दो, अब एक चैन पे एक डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। देखिए आठ चैन हो गए हमारे। अब देखिए टोटल हमने अठारह चैन डाले थे, आठ और एक ये वाली चैन का वर्क हो गया, नौ चैन पे वर्क हो गया। अब हमारा नौ चैन के इस, अब हमने नेक्स्ट चैन के ऊपर पहले दो डबल क्रोशिया बनानी है। दो डबल क्रोशिया बनाकर फिर से हम चैन बनाएंगे, फिर से दो डबल क्रोशिया उसी चैन में बनाएंगे। देखिए दोनों तरफ हमारा ये कॉर्नर बन जाएगा। देखिए हमने इस चैन में चार डबल क्रोशिया बना दिया, दो डबल क्रोशिया, एक चैन, फिर से दो डबल क्रोशिया। अब देखिए आगे हमारे पास आठ चेन है, आठ चेन पर हमने आठ सिंगल क्रोशिया बनाने हैं और सॉरी डबल क्रोशिया बनाने हैं। देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छः, देखिए इस तरह से हमने देखिए यहाँ पे इस साइड भी देखिए दो, चार, छः और आठ, आठ डबल क्रोशिया बना दी है टोटल। देखिए हमारी अब देखिए जो एक दो तीन चैन बनाई थी इसके ऊपर हमने बिल्कुल इसको जोड़ देना है। देखिए इस तरह से। अब देखिए हमने इसको यहाँ पे नेक्स्ट चैन पे स्लिप स्टिच करते हुए यहाँ पे आना है। यहाँ पे हमने चार डबल क्रोशिया के अंदर एक चैन डाली थी। अब हमने देखिए फिर से यहाँ पे तीन चैन बनाएंगे और दोबारा से देखिए दो डबल क्रोशिया हो गए, एक चैन, फिर से यहीं पे हमने दो डबल क्रोशिया बना लेने हैं। अब देखिए हमारी नेक्स्ट यहाँ पे इसको छोड़ना नहीं, इसके अंदर बनाना है डबल क्रोशिया यहाँ पे। अब एक डबल क्रोशिया के ऊपर हमने एक एक डबल क्रोशिया बनाना है। हर एक डबल क्रोशिया पे एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए जब तक हमारा ये कॉर्नर नहीं आता तब तक।
सारे बना लेने हैं हमने। देखिए अब यहाँ पर आ गया हमारी ये एक चैन बनाई हुई है। अब इसके अंदर हमने चार डबल क्रोशिया बनाने हैं, एक दो, फिर एक दो और फिर एक चैन, फिर से दो डबल क्रोशिया। अब देखिए हमने इस साइड सभी डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बना देना है। कि हमने यहाँ पे बनाना है। अब देखिए ये तो हमने इसके अंदर बनाए थे, अब यहाँ पे भी हम बनाएंगे इसको यहाँ वाले डबल क्रोशिया के ऊपर। अब हमने देखिए इसको जोड़ देना है इसके साथ तीन की चैन के ऊपर इस स्लिप स्टिच से। अब देखिए इसको हम कट कर देंगे। देखिए हमने इस तरह से ये दो पीस बना लिए हैं। ये लक्ष्मी और गणेश जी के, ये चार inch की जो मूर्तियाँ होती हैं लक्ष्मी गणेश जी का, तो दोनों के लिए एक जैसी ड्रेस बनती है। देखिए मैंने इसको दोनों को बना लिया है। अब देखिए हमने नीचे इसके घेरे के लिए हमने क्या करना है, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ग्यारह। देखिए ग्यारह चैन बना ली है। अब हमने देखिए ग्यारह चैन बनाकर तीन चैन, दो चैन और बनाएंगे। देखिए हमने फोर्थ चैन के अंदर डबल क्रोशिया बनाना है। फिर से नेक्स्ट चैन के अंदर हमने डबल क्रोशिया बनाना है। सारी चैन के ऊपर हमने देखिए डबल क्रोशिया बना देना है। टोटल हमारे यहाँ पे ग्यारह डबल क्रोशिया बन जाएंगी। इस तरह से हमने एक चैन के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बनाना है।
हमारे ग्यारह डबल क्रोशिया हो गए हैं। अब देखिए तीन चैन डालकर हम इसको टर्न करेंगे इस तरह से। अब देखिए हमने क्या करना है, ये फर्स्ट के अंदर नहीं डालना, नेक्स्ट वाली चैन के अंदर हमने फिर से डबल क्रोशिया बनाना है। इसी चैन के अंदर हमने दोबारा से बनाना है, फिर नेक्स्ट चैन में भी हमने दो बार बनाना है। अब हमने देखिए हर चैन के अंदर दो दो डबल क्रोशिया बनानी है और लास्ट पे फिर से हमने एक डबल क्रोशिया बनाना है, फर्स्ट में और लास्ट में एक एक। जो हमारे बीच में सेंटर में जितने भी चैन्स आएंगे सभी के ऊपर दो दो डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। देखिए अब हमने क्या करना है, यहाँ से हमारा राउंड कंप्लीट हो गया। अब हमने हर एक चैन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाना है। ये हमारी थर्ड लाइन है, इसको कंप्लीट करेंगे हर एक चैन में एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए। चलिए हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं पूरा। देखिए इस तरह से हमने ये चार पीस बनाने हैं। देखिए ये आगे पीछे के दो दो पीस बनेंगे हमारे। देखिए अब हम तीन चैन डालकर इसको टर्न करेंगे और इसी तरह से हमने एक राउंड और लगाना है इसके ऊपर बिल्कुल सेम। और उसके बाद हम इसकी देखिए येलो कलर से बीडिंग करेंगे। इस तरह से आप देखिए चार पीस बना लीजिए, दो laxmi mata जी के लिए और दो गणेश जी के लिए, उनकी ड्रेस के लिए। चलिए इसको कंप्लीट कर लेते हैं हम। तो फिर इसके चार पीस बनाकर तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे हमने इसका क्या करना है और बीडिंग। देखिए ये एक ड्रेस मैंने कंप्लीट कर ली है। देखिए बिल्कुल इसी के तरह हमने दूसरी भी बनानी है। लक्ष्मी गणेश जी का बिल्कुल एक जैसा ही सेट बनता है। देखिए ये मैंने बनाना बताया था आपको, ये बोला कि चार पीस बनाने हमने। देखिए ये शाल रेडी किया है मैंने, इसके अंदर पैंतालीस चैन बनाकर देखिए उसके बाद हमने दो डबल क्रोशिया की हमने राउंड लगाने हैं। उसके बाद इस तरह से बीडिंग करनी है। देखिए इसकी जो बीडिंग है वो कैसे करनी है वो मैं आपको बता देती हूँ। देखिए तीन चैन डालकर इसको हमने यहीं से टर्न करना है इस तरह से।
अब देखिए उसी चैन के अंदर हमने इसको इस तरह से सिंगल क्रोशिया बना देना है। फिर से नेक्स्ट चैन पे इसको सिंगल क्रोशिया, फिर उससे नेक्स्ट चैन के ऊपर पहले सिंगल क्रोशिया, फिर तीन चैन बनाएंगे। अब देखिए इसको हम यहाँ से यहाँ से हमने इसको सिंगल क्रोशिया बना देना है। फिर नेक्स्ट चैन के अंदर सिंगल क्रोशिया, फिर उससे नेक्स्ट के अंदर सिंगल क्रोशिया और तीन चैन बनाने। इस तरह से हमने बनाते हुए इसको कंप्लीट करना है और इस तरह से पूरी लेस तैयार कर लेनी है। देखिए इस तरह से हमारा ये पटका मैंने तैयार कर दिया है। अब देखिए इसके नीचे भी इसी तरह से हमने बीडिंग करनी है। इस पर देखिए हमने कैसे करनी है, यहाँ से इसको स्टार्ट करेंगे हम। देखिए इसकी सीधी साइड से हमने देखिए इसको यहाँ पे पहले तो इसकी फर्स्ट वाली जो हमारी डबल क्रोशिया होती है वहाँ पे हमने इसको वूल को अटैच करना है। देखिए अब हमने तीन चैन बनाई और इसी के अंदर अब हमने इसको स्लिप स्टिच करना है इस तरह से। अब नेक्स्ट चैन पे जाना है, वहाँ पे स्लिप स्टिच करना है तो और तीन चैन बनानी है और उसी चैन के अंदर फिर से हमने इसको इस तरह से कर देना है। फिर नेक्स्ट चैन पे इस तरह से स्लिप स्टिच करेंगे, फिर तीन चैन, फिर उसी चैन के अंदर स्लिप स्टिच करना है दोबारा से। इसको इस तरह से करना है हमने। चलो इसको हम भी कंप्लीट कर लेते हैं पूरा। उसी चैन के अंदर स्टार्ट करना है, उसी के अंदर हमने इसको बंद करना है। देखिए ऐसे स्टार्ट किया, इसको तीन चैन बनाएंगे और इसी के अंदर इसको हमने क्लोज़ करना है। देखिए अब हमने इस तरह से इसको डोरी बनानी है, डोरी से ही हमने इसको अटैच करना है। देखिए कैसे बनाएंगे डोरी हम इसकी। देखिए सबसे पहले हमने इसकी एक चैन बना लेनी इस तरह से नोट लगाकर। देखिए तीन तीन चैन बना लेंगे। उसके बाद देखिए इसको हमने थोड़ा सा लंबा खींच लेना है, एक चैन छोड़कर नीचे वाली चैन के अंदर हमने देखिए इस तरह से एक बार, दो बार, तीन, चार, पाँच, पाँच बार बल ले लेना है और देखिए इस तरह से हम इसको पफ सा बनाना है और लो कर देना है। अब देखिए हमने इसके अंदर चैन बनानी है, चैन बनानी है। देखिए इसको मैंने वैसे आइडिया से बनाया है, कोई ज़्यादा लंबी की ज़रूरत नहीं। देखिए हम इसको दो बनाई है हमने, जब इसको ड्रेस को पहनाएंगे इस तरह से तो हम देखिए इसको इधर से बांधेंगे और इसको इधर से बांधेंगे। तो हमने इस तरह से बनानी है। देखिए मैं आपको काउंट नाप के बता देती हूँ कि हमने कितनी चैन बनाई है।
देखिए छः, साढ़े पाँच, छः के इंच के बराबर मैंने इस चैन को बनाया है। इतनी बना लेते हैं हम। देखिए आप एक चैन एक बना लीजिए, उसका कोई इशू नहीं कि पाँच बनानी है छः बनानी है, तो बाकी आप दोनों उसकी उसी हिसाब से बना लें नाप कर। देखिए जैसे आपने एक बना ली तो आप दूसरी को इस तरह से नाप लें। देखिए इस तरह से कि हमारी बराबर हो गई है। देखिए ये चैन, तो फिर उसके बाद हम इसका ये पफ बनाएंगे। अब देखिए सबसे पहले बाद में बनाना है, पहले इसको हमने इस तरह से धागे को थोड़ा लंबा खींच के देखिए इसको यहाँ से देखिए थोड़ा सा बड़ा छोड़ना है हमने, क्योंकि उस साइड भी हमने इस पफ को बनाना है। अब देखिए हमने क्या करना है, इसमें से इसको निकालना है। देखिए इसको हमने यहाँ पे अटैच किया है। देखिए इसके अंदर हमारे पास देखिए दो चार छः सात आठ दस हैं, तो हमने देखिए इसको एक दो तीन चार पाँच हाफ में से इसको लेना है। देखिए इस तरह से हम निकाल लेंगे इसको यहाँ यहाँ पर। अब देखिए हमने जो हमने ये बनाया था इसकी चोली ऊपर की, देखिए इसका जो हमने ऊपर फर्स्ट वाला राउंड है उसमें से देखिए इस तरह से क्रोशिया को निकालना है। पहले यहाँ से निकाल लेंगे, इधर से ही निकाल लेंगे इकट्ठा इस तरह से। देखिए हमने इसको कैसे निकालना है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। पहले हम इसको यहाँ से क्रोशिया डालेंगे। देखिए इसको हमने इस इसमें से निकाल देना है इस तरह से, और इस साइड से हम इसको नीचे खींच लेंगे। देखिए ये वाले जो हम हमने होल है इसके आसे पासे जो भी दोनों साइडों पे अगल बगल पे हमारे पास डबल क्रोशिया है उसके अंदर से हम इसको इस तरह से निकाल देंगे। देखिए निकालने के बाद अब हमारे पास ये जितने डबल क्रोशिया बच के देखिए इसको एक एक दबाते हुए इस तरह से, इस तरह से दबाते हुए हमने इसको फिर से सारा निकाल लेना है इधर बाहर की तरफ। अब देखिए हमने इसको निकालने के बाद इस धागे को खींच लेंगे इस तरह से। ये हमारा देखिए यहाँ पे अटैच हो गया है इस तरह से यहाँ पे। अब देखिए हमने दूसरी को भी इसी तरह से हमने अटैच करना है। इसको थोड़ा सा हम और खींच लेंगे, दोनों साइड से बराबर हो एक जैसा इस तरह से। अब देखिए हमने इसको यहाँ से पफ बनाना है। अब देखिए हमने उसके लिए क्या करना है, एक चैन बनाएंगे। अब इसको एक चैन छोड़कर नीचे वाली चैन में से हमने पांच बार बल लेना है। एक, दो, तीन, चार, तीन, चार और पाँच। इस तरह से अब इसको निकाल देंगे इस तरह से। अब देखिए हमने एक, दो दो चैन बनाकर हम इसको कट कर देंगे। अब देखिए इसको पूरा टाइट कर लेंगे और इस तरह से खींच देंगे तो देखिए ये बिल्कुल पास में आ जाती हैं। और इस साइड भी देखिए हमने बनाई थी तो अब इसको भी हम खींच देंगे। अब इसको हम थोड़ा सा धागा छोड़कर कट कर देंगे। देखिए इस तरह से हो गया। अब दूसरी को भी हमने इसी साइड से करना है। देखिए हमने इसको मैंने बनाकर रखा है इसको। देखिए अब आप इसको दूसरी चैन बनाते हुए आप इस तरह से नाप लें इसको। नापने के बाद देखिए हमें पता चल जाएगा कि हमारे पास चैन पूरी हो गई है तो हम इसको बाद में इसका पफ बना देंगे। अब देखिए दूसरी तरफ से भी हमने इसी तरह से करना है। देखिए अब सीधी साइड से लेना है हमने इस तरह से, इसका हाफ करेंगे। देखिए दो चार पाँच, यहाँ से इसको दबाते हुए इस तरह से इसको निकालेंगे यहाँ से। अब देखिए हमने इसको यहाँ से निकालना है। पहले हमने इसको इसके अंदर से क्रोशिया नीचे से डालेंगे, इसको इसको ऊपर खींचेंगे, पहले पहले ऊपर खींचना है। देखिए इसको अब हमने इसको नीचे ले जाना है, नीचे से क्रोशिया को डालेंगे। देखिए इस तरह से नीचे से क्रोशिया डालेंगे इस दूसरी साइड की तरफ। दो डबल क्रोशिया हमारे सेंटर में ही आ जाएंगे। अब देखिए इसको यहाँ से खींच देंगे। अब यहाँ से खींचने के बाद देखिए जो हमारे पास ये पांच डबल क्रोशिया बच गए, इसमें से हमने इसको ऐसे डाल लेना है यहाँ, और इसको बाहर की तरफ खींच के निकाल देंगे इस तरह से। अब देखिए हमने सिंगल वाले धागे को खींच लेना है और दोबारा से हमने देखिए ये हमारा अटैच हो गया है। देखिए इस तरह से अटैच हो गई है ये चोली। अब हमने इस साइड भी देखिए जो है पफ बना देना है, एक चैन और बना लेंगे। तो अब देखिए इसके अंदर हमने पांच बार बार लेकर इसको पफ बना देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब दो चैन डालकर हम इसको कट कर देंगे। अब इसको इस तरह से टाइट कर देना है, तो इसको कट कर देंगे फालतू वाले धागे को। यहाँ पे भी हमने देखिए इस तरह से ये ड्रेस बनकर तैयार हो गई है। देखिए जब हम इसको पहनाएंगे तो देखिए लक्ष्मी जी और गणेश जी को इस तरह से हम उनके सिर के ऊपर से इस तरह से पहनाने के बाद देखिए आप बस हल्का हल्का इधर से ऐसे हम इसको बांध देंगे। देखिए इसको हम एक जैसा कर लेंगे खींच के बराबर जितना। इस तरह से ये हमारी ये ड्रेस बनकर तैयार हो गई है। देखिए अगर आपने इसके अंदर कुछ डेकोरेट करना है तो कोई स्टोन वगैरह, कोई पर्ल वगैरह इसके अंदर आपने लगाना है तो आप यहाँ पे लगा भी सकते हैं घेरे पर, इस तरह से। देखिए ये हमारे लड्डू गोपाल जी की ड्रेस, और सॉरी लड्डू गोपाल जी नहीं, लक्ष्मी गणेश जी की ड्रेस बनकर हमारी ये इस तरह से तैयार हो गई है। देखिए अगर आपको हमारी ये ड्रेस की वीडियो पसंद आई प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.